Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस आज की जो वीडियो है मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर है, बिकॉज गाइस आज हम एक ऐसा टॉपिक लेके आए हैं जो बहुत ही कॉमन है और कहीं ना कहीं आपके डॉग को फेस भी करना पड़ सकता है। तो गाइस मैं आशा करता हूं आप इस वीडियो के एंड तक देखेंगे और ऑब्जर्व करेंगे जो भी पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा। तो गाइस सबसे पहले आज हम बात करने वाले हैं anemia के बारे में। तो गाइस ये anemia क्या होता है, इसके क्या symptoms होते हैं, इसके क्या causes होते हैं और इसका एक बेसिक एक treatment क्या रहता है, आज की वीडियो में हम आपको कंप्लीटली बताने वाले हैं। तो गाइज आप इस वीडियो के एंड तक जरूर देखें। तो गाइज anemia का नाम सुनते ही हमें सबसे पहले ध्यान जाता है कि बॉडी में खून की कमी हो जाना। बिल्कुल सही बात है ये। अगर गाइज डॉग की बॉडी के अंदर खून की कमी हो जा रही है, वो किसी भी वजह हो सकती है, कोई भी वजह हो सकती है, आगे हम आपको बताने वाले हैं वो क्या क्या वजहें हैं। और गाइज ये जो होता है बेसिकली जो हीमोग्लोबिन की कमी होने की वजह से और आरबीसी डिस्ट्रक्शन की वजह से, यानी breakdown of RBC in blood, अगर ब्लड के अंदर आरबीसी टूट रहा है, आरबीसी कम हो रहा है, तब एनीमिक हो जाता है आपका जो डॉग। तो गाइज सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो है सिम्टम, जो आगे चल के मैं आपको बताने वाला हूं। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना, कंप्लीटली आपको इसको वॉच करना है। तो गाइस कुछ रीज़न ऐसे होते हैं जैसे अगर आपके जो डॉग के जो स्टमक के अंदर कुछ अल्सर हो गया है, किसी भी टाइप का कोई कैंसर हो गया है, तो गाइस वो भी एक एनीमिक कॉज कर देते हैं, आपके डॉग को anemia का शिकार करवा देते हैं। तो गाइस सबसे पहले अब हम बात करते हैं anemia के बहुत सारे टाइप होते हैं, जैसे कि आपको स्क्रीन पे भी दिखता रहेगा। तो गाइस सबसे पहले जो टाइप है उसका नाम है blood loss anemia. Blood loss anemia के अंदर गाइस क्या होता है, सिंपल सी बात है, ब्लड का लॉस हो जाना, एनीमिक हो जाना, तो डॉग को डॉग एनीमिक हो जाएगा तो उसको ब्लड लॉस anemia कहेंगे। सेकंड, जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा, ए प्लास्टिक और नॉन रीजनरेटिव। इसके अंदर गाइस क्या होता है, अगर आपके डॉग की बॉडी के अंदर किसी भी टाइप का टॉक्सिन चला गया है, किसी भी टाइप का पॉइजन क्रिएट हो गया है, कैंसर क्रिएट हो गया है या कोई ऐसा इशू है जो बिल्कुल ठीक नहीं हो रहा, तो यानी इसके अंदर आरबीसी बन ही नहीं पाएगी। यानी आरबीसी अगर आप बनाने की कोशिश करोगे मेडिसिन से बट वो डेवलप नहीं होगी, तो ये रीजनरेटिव टाइप है। तो गाइस आगे जो टाइप है, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, मिथेलोग्लोबिनीमिया। इसके अंदर गाइस क्या होता है, ये एक जेनेटिक डिसऑर्डर होता है। अगर जेनेटिक से ऐसा हो रहा है, यानी उसके जो मदर फादर को भी ऐसी प्रॉब्लम है तो आपके पपी को भी ऐसी प्रॉब्लम आएगी, आपके डॉग को भी ऐसी प्रॉब्लम आएगी। तो गाइस ये एक मटेरियल होता है जो एक, जिसको हम प्रोटीन भी इंक्लूड कर सकते हैं बिकॉज ग्लोबुलिन है। तो गाइस इसमें भी एक यही बात होती है कि आरबीसी डिस्ट्रक्ट हो जाता है, आरबीसी डेवलप नहीं हो सकता। चौथे नंबर पे गाइस जैसा कि स्क्रीन पे दिख रहा होगा, हीमोलिटिक anemia. हीमोलिटिक anemia में गाइस क्या होता है, ब्रेक डाउन ऑफ आरबीसी, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था, destruction of RBC, break down of RBC is known as haemolytic anaemia. यानी अगर गाइस आरबीसी टूट रही है तो उसको हम हीमोलाइटिक बोलेंगे। हीम जहां पे भी आपको वर्ड पता चले तो वो ब्लड से रिलेटेड होता है, एज ए अगर मैं आपको बेसिक नॉलेज दूं तो।
तो गाइस चलिए अब हम बात करते हैं वो क्या ऐसे symptoms हैं जो आपके डॉग में शो होंगे अगर आपका डॉग एनीमिक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है, आपको ध्यान से ज़रूर देखना है, फोटोग्राफ आपको शो होती रहेगी। तो गाइस सबसे पहले तो आपको उसके जो मसूड़े हैं, जो गम्स होते हैं, आपको वो चेक करने हैं और आईज चेक करनी है। यानी इसमें जो गम्स होते हैं वो थोड़े वाइटिश या येलोविश आपको नजर आएंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा, फोटोग्राफ में अच्छे से शो हो रहा है। और गाइस आपका जो डॉग है वीकनेस का शिकार हो जाएगा, लिथर्जिक कंडीशन में चला जाएगा, वोमिटिंग भी करेगा। और गाइस काफ़ी ज़्यादा उसका टेम्परेचर तो वैसे इसके अंदर नॉर्मल रहता है, आपको जो स्टूल है यानी जो वो पोटी वगैरह करता है आपको वो ब्लैक कलर की नज़र आएगी, जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी नज़र आ रहा होगा। इसमें गाइस आपके जो डॉग की जो ब्रीदिंग है वो बहुत ही ज़्यादा रैपिड हो जाएगी, पल्स रेट बहुत ही ज़्यादा फास्ट हो जाएगी, आपके जो डॉग की जो जा है यानी जो जबड़े हैं वो स्वेलअप होना स्टार्ट कर देगी, यानी उनके अंदर स्वेलिंग आनी स्टार्ट हो जाएगी, वो सूजना स्टार्ट कर जाएंगे, आपके डॉग की वॉमिटिंग हो सकती है। और साथ में ही आपका जो डॉग है एनोरेक्टिका, एनोरेक्सिया का भी शिकार हो सकता है, यानी जिसमें भूख नहीं लगती, यानी लॉस ऑफ एपेटाइट को हम एनोरेक्सिया बोलते हैं। तो गाइस ये एक सिम्टम था। और मेन इंपॉर्टेंट एक सिम्टम है वेट लॉस, आपके जो डॉग का जो वेट लॉस होना स्टार्ट हो जाएगा। तो गाइस ये जो मैंने सिम्टम बताए हैं बेसिक एक सिम्टम है, आप घर रहते डायग्नोज कर सकते हो, पहचान सकते हो, लेकिन गाइस treatment के लिए आपको नियर बाय vet से ज़रूर कंसल्ट करना है और अच्छे से डायग्नोसिस के लिए प्रॉपर उसके टेस्ट के लिए आपको vet से ही कंसल्टेशन पाके आपको अच्छे से उसका टेस्ट करवाना है, फिर उसका treatment करवाना है। तो गाइस अब हम बात करते हैं वो क्या ऐसे कारण है जिनकी वजह से आपका जो डॉग है एनीमिक हो जाता है। सबसे पहले तो गाइस अगर आपके डॉग की बॉडी के अंदर parasites हैं तब ये प्रॉब्लम आ सकती है, जैसा कि स्क्रीन पे दिख रहा होगा। parasites बहुत टाइप के हो सकते हैं, हुकवॉर्म है, राउंड वॉर्म है जिसे हम एस्केरियोसिस भी बोल सकते हैं, फ्लूक वॉर्म भी है। और गाइस अगर आपका डॉग एक टिक बोर्न डिजीज होती है गाइस, लाइम डिजीज, इसके ऊपर हमने पहले भी वीडियो बनाई हुई है, आप वॉच कर सकते हो। अगर आपके डॉग को ये भी प्रॉब्लम है तब भी आपका डॉग एनीमिक हो सकता है। अगर आपके डॉग की बॉडी के अंदर इंटेस्टाइनल ब्लीडिंग हो रही है तब आपके डॉग को ये प्रॉब्लम हो सकती है। अगर आपके डॉग ने किसी भी टाइप का पॉइजन खा लिया है या कोई ऐसा टॉक्सिन क्रिएट हो गया है डॉग की बॉडी के अंदर जिसकी वजह से आपका जो डॉग है एनीमिक हो रहा है। अगर गाइज आपके जो डॉग की जो बोन मैरो है वो स्ट्रॉन्ग नहीं है, वो वीक है, अगर उसमें कोई ना कोई प्रॉब्लम आ गई है, because guys blood को, ब्लड की फॉर्मेशन का जो काम करता है बोन मैरो ही करता है। अगर ऐसा हो रहा है तो वो ब्लड की फॉर्मेशन ही नहीं होगी, khoon ki kami हो जाएगी डॉग की बॉडी के अंदर, तो आपको ये चेक जरूर करवाना है। और गाइज इसके अंदर मैंने जैसे आपको वो डिजीज़ बताई थी तो वो टिक बोर्न डिजीज़ है गाइज, एक टिक फीवर नाम की बीमारी भी होती है तो उसके अंदर भी ऐसा हो जाता है। अगर कुछ मेडिकेशंस होती हैं गाइज ऐसी जो आरबीसी के प्रोडक्शन को स्टॉप कर देती है या उसके फंक्शन में इंटरफेयर करती है, तो गाइज कुछ मेडिकेशंस हैं वो भी आपको बिल्कुल नहीं देनी है। अगर गाइज हम बात करें इंजरी की, मान लो अगर कोई किसी भी टाइप का एक्सीडेंट हो गया और ब्लड लॉस बहुत ही हो गया है, वास्कुलर सिस्टम से ओपन अप हो गए हैं और ब्लड लॉस बहुत ही ज़्यादा हो रहा है, तब ये एक सीरियस एक कॉज है, प्रॉब्लम बहुत बड़ी है, आपको नियर बाय vet से कंसल्ट करके डॉग को एनीमिक होने से बचाना है, वरना उसकी डेथ भी हो सकती है।
और मेन एक रीज़न है गाइस पुअर न्यूट्रिशन। अगर आप न्यूट्रिशन उसे बहुत ही पुअर दे रहे हो, उसके खाना पीना अच्छा नहीं है, डाइट के अंदर आप मल्टीविटामिन कैल्शियम सिरप ऐड नहीं कर रहे हो, तब ये प्रॉब्लम आ सकती है। तो गाइस चलिए अब हम आपको बताएंगे बेसिक treatment के बारे में। देखिए गाइस treatment बताने से पहले मैं आपको ये बता दूं, सबसे पहले आपको नियर बाय vet से कंसल्ट करना है, उनके रिकमेंडेशन से ही, उनके टेस्ट से ही आपको treatment लेना है। तो गाइस उस treatment के अंदर क्या होगा, आपके जो vet है आईवी फ्लूइड्स देंगे, अगर बोन मैरो में दिक्कत है तो बोन मैरो ट्रांसफ्यूजन होगा, अगर ब्लड में प्रॉब्लम है तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन होगा, कुछ ऐसी मेडिकेशंस अगर आप दे रहे हो तो वो मेडिकेशंस को बंद किया जाएगा, अगर कुछ parasites है उनको किल करने की मेडिसिन दी जाएगी, और साथ में ही गाइस अगर कैंसर है तो उसका भी एक treatment किया जाएगा। माना कि treatment इतना पॉसिबल नहीं है, लेकिन कुछ ना कुछ ज़रूर किया जाएगा ताकि आपका डॉग एनीमिक होने से बच सके। कुछ एंटीबायोटिक्स होती हैं, इम्यूनोसुप्रेसिव जो ड्रग्स होती हैं वो दी जाएंगी। तो गाइस सारा का सारा जो ओवरऑल treatment है आपके vet ही करेंगे और गाइस उनसे ही treatment करवाना है आपको, किसी भी दूसरे ऐरे गहरे को पकड़ के नहीं लेके आना, ना ही कहीं से treatment देके आपको खुद से करना है, बिकॉज बहुत ही सीरियस कॉज है, आपके डॉग की डेथ भी हो सकती है। हम आपको हमेशा से गाइड करते हैं, आप यूट्यूब के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर कोई भी वीडियो देख के treatment ना करें, नियर बाय vet से कंसल्ट करें। यूट्यूब ओनली है आपकी जनरल अवेयरनेस को इंक्रीज करने के लिए, ताकि आपको पता हो कि ये बीमारी होती क्या है और मुझे इसका treatment कब करवाना है, कैसे करवाना है, कौन सी मेडिकेशंस रहेंगी या कौन से ऐसे हमें प्रिकॉशंस रखने हैं ताकि हमारा डॉग किसी भी प्रॉब्लम से सफ़र ना करे। तो गाइस आज की जो हमने वीडियो बनाई है, मैं आशा करता हूं आपको अच्छी लगी होगी। तो गाइस आपके लिए ही एफर्ट किए जा रहे हैं। अगर आपका गाइस कोई भी डाउट है तो मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेजेस कीजिए, वहां मुझसे बात कीजिए, आपका रिप्लाई जरूर दिया जाएगा। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much.